श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। गुरुजी पंडित pradeep Mishra ji द्वारा बताए गए सभी उपाय हम इस चैनल पर करके बताते हैं। दोस्तों, अमावस्या बहुत ही पावन पर्व है। वैशाख महीने की 8 तारीख को है अमावस्या और अमावस्या के दिन अगर आप कुछ ऐसे उपाय कर लेते हैं तो महादेव आपको महादेव आपको जो तरक्की देते हैं, जो सफलता देते हैं, उसके साथ साथ जो हमारे पितृ होते हैं वो भी हमारी जो सफलता होती है उसमें उनका भी पचास से साठ परसेंट हाथ होता है, तभी हमें सफलता मिलती है। जैसे कि पितृदोष है अगर घर में तो आप कितनी भी मेहनत कर लो, सुबह से शाम तक मेहनत करो तो आपको सिर्फ दो रोटी कमाने का ही मौका मिल पाएगा। तो ऐसे में पितरों के आशीर्वाद बहुत ही आवश्यक है, तभी आप जीवन में सफल बन सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में कुछ ऐसे उपाय बताने वाली हूँ जो कि 8 तारीख अमावस्या के सुबह आप ये उपाय कर सकते हैं और उपाय करने के बाद आपके जीवन में अगर कष्ट चल रहे हैं तो उनसे छुटकारा पा सकते हैं। परतवाड़ा में जो हाल ही में जो कथा चल रही है उसमें भी गुरुजी ने कुछ ऐसे उपाय बताए हैं जो कि आप कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो उपाय है वो है नारियल को लेकर, मतलब सूखी गरी जो कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। इस तरीके से आपको गरी लेनी है, गरी का गोला लेना है, काटना नहीं है इसको, कैसे करना है वो समझ लीजिएगा। देखिए, एक काटने वाला भी उपाय है, वो अलग उपाय है, वो भी हम उपाय बाद में समझाएंगे। पहले ये देख लीजिए, यहाँ पर आपको लेना है एक छोटा सा गोला। गोले पर आपको बांधना है, ये देखिए आप देख रहे हैं ना, कलावा, कलावा बांधना है 7 बार और बांधने के बाद पूरे घर में घुमा देना है, ठीक है। बाथरूम को छोड़कर अपने पूरे घर में घुमा देना है। घुमाने के बाद जितने भी सदस्य हैं आपके घर में सबको स्पर्श कराना है। <clears throat> स्पर्श कराने के बाद आपको क्या करना है, जाना है आपको आपके नज़दीकी कोई पीपल का वृक्ष होगा वहाँ पर जाना है। इतना समझ लीजिए कि आपकी जितनी हाइट है ना उससे थोड़ा बड़ा ही होना चाहिए पीपल का वृक्ष, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल छोटा सा है तो वो नहीं, थोड़ा सा बड़ा, जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। अगर 10 बजे से पहले कर लेते हैं ये उपाय तो सोने पर सुहागा है। आपको क्या करना है, एक लोटा जल पितरों के निमित्त आपको चढ़ा देना है और जो नारियल आप लेकर गए हैं वो छोटा सा गड्ढा खोदकर, जो आप गरी लेकर गए हैं छोटा सा गड्ढा खोदकर पीपल के वृक्ष के नीचे गाड़ देना है और अपने पितरों से आशीर्वाद लेना है कि हे पितृ देवता, अगर भूल चूक हुई हो तो उसको माफ़ करें। क्योंकि अमावस्या का जो दिन होता है वो पूरा दिन अमावस्या पितरों को समर्पित रहती है, निमित्त रहती है। अमावस्या के दिन कोई भी दान, कोई भी पुण्य पितरों के निमित्त जाती है। अगर आप एक सीधा सीधे में जो कि दाल, खिचड़ी और आटा, आलू, तेल जो होता है सीधे में, वो अगर आप निकाल कर किसी गरीब को या किसी पंडित को दे देते हैं तो भी आप पितरों के लिए कुछ दान कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं दूसरे विशेष उपाय की तरफ। गुरुजी ने अपनी अक्सर कथाओं में बताया है कि अगर पितृदोष है घर में या पितरों का आशीर्वाद चाहते हैं तो आपको एक लोटा जल लेना है तांबे के लोटे में और इसमें आपको क्या डालना है, अक्षत।
अक्षत कितने डालने हैं वो देख लीजिएगा, खंडित नहीं होने चाहिए, सजे दाने 2 होने चाहिए। चावल के 2 दाने डाल दीजिएगा इसमें। जिस तरीके से आप वीडियो में देख पा रहे हैं, 2 चावल के दाने बिल्कुल भी टूटे नहीं होने चाहिए, खंडित नहीं होने चाहिए। इस तरीके से चावल के दाने आप वो डाल दीजिएगा। जल भर लीजिएगा, वैशाख का पावन महीना चल रहा है तो आप ये उपाय जरूर से करें। उसके बाद आपको इसमें लेना है लाल चंदन। लाल चंदन पाउडर जो आता है ना, रोली नहीं डालनी है, लाल चंदन ही डालना है, ठीक है। इसमें डाल देनी है थोड़ी सी। और फिर उसके बाद आपको क्या करना है, ये जो लोटा है ये लोटा लेकर जाना है महादेव के मंदिर। आपको कैसे खड़े होना है, उत्तर की तरफ मुख करके खड़े होना है। और जैसे कि वीडियो में आप देख पा रहे हो, पूरा एक लोटा आपको समर्पित कर देना है महादेव के ऊपर। और उसके बाद आप देखेंगे जो कि ये जो उपाय है बहुत ही प्यारा सा उपाय है। अगर ये उपाय कर लेते हैं तो आपको पितरों का आशीर्वाद जरूर से मिलता है, महादेव का आशीर्वाद भी साथ ही साथ मिल जाता है। तो ये उपाय बहुत प्यारा सा उपाय है, जरूर से कीजिएगा। और उसके बाद आगे हम आपको एक और उपाय बताएंगे जो कि गुरुजी अक्सर अपनी कथाओं में बताते रहते हैं। सबसे पहले आप एक काम करिएगा, अगर आप महादेव को जल चढ़ाने जाते हैं तो महादेव के पास में या शिवलिंग पर कोई कनेर का फूल अगर चढ़ा हुआ रखा हो तो वो महादेव के ऊपर फिर से चढ़ा दीजिएगा और उससे आपको आशीर्वाद भी प्राप्त होगा। चलिए अब बढ़ते दूसरे विशेष उपाय की तरफ। यहाँ पर आपको क्या करना है, एक कटोरी चावल लेने हैं, ठीक है। एक कटोरी चावल लेने हैं, आप क्या करना है इसका वो समझ लीजिएगा। यहाँ पर खंडित भी हुए तो भी चलेगा, लेकिन एक कटोरी चावल ही लेने हैं। ऐसा नहीं है कि टूटे आपने ले लिए, एक दो खंडित भी हुए तो भी चल जाएगा। तो यहाँ पर कटोरी भर के चावल लिए और ये उपाय करना है आज शाम को, शाम को करेंगे और कल सुबह या फिर कल रात में करें, परसों आप इसको जो उपाय है वो ख़त्म होगा आपका। एक कपूर की गोली रखनी है और आपने दरवाजे पर, अगर दक्षिण दिशा है तो उधर रख दीजिए, नहीं तो मेन दरवाजे पर एक कोने में रख दीजिएगा पितरों का स्मरण करके, ठीक है। जलाना नहीं है, पूरी रात आपको छोड़ देना है। देखिए 7 तारीख से लगी है अमावस्या और 8 तारीख तक लगेगी, 8 तारीख के शाम तक लगेगी अमावस्या। तो आज ये उपाय कर सकते हैं आप, ठीक है। तो आज रात को आप रख दीजिएगा और रखने के बाद सुबह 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 उठ के आपको क्या करना है, 5 बजे 6 बजे के टाइम ये कपूर जला देना है। जलाने के बाद जो चावल के दाने बचेंगे ना वो पक्षियों को किसी पेड़ के नीचे डाल दीजिएगा, पक्षियाँ चावल चुन जाएंगे, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे सरल उपाय थे जो कि मैंने आपको वीडियो में समझाने की कोशिश की। चलिए अब बात करते हैं जो हमने नारियल का उपाय बताया था, गरी का उपाय बताया था, एक काटने वाला भी उपाय है, वो उपाय कैसा है वो समझ लीजिए। <clears throat> उसमें जो गरी का गोला है वो आपको लेना है और सूखी पंजीरी बनानी है। पंजीरी समझते हैं आप? सूखा आटा जो हम घी में थोड़ा सा अकोर लेते हैं, जो कलार लेते हैं, तल लेते हैं, जो कि सत्यनारायण की कथा में हम पंजीरी बनाते हैं, थोड़ी सी मीठी मिष्ठान डाल के, चीनी या बूरा डाल के हम जो बनाते हैं पंजीरी, वो बनानी है थोड़ी सी। और वो नारियल है जो गरी है उसको काटना है बीच के भाग से, और काटने के बाद वो पंजीरी आपको भर देनी है और वो जो कटा हुआ भाग है वो भी रख के और उसको बांध देना है अच्छे से, पूरे घर में घुमाना है। और घुमाने के बाद क्या करना है, वही नारियल आपको पीपल के वृक्ष के नीचे गाड़ देना है। तो इससे भी पितृदोष शांत होता है। तो आप चाहें जो शुरू में हमने उपाय बताया वो कर लीजिए, और हो सके तो ये वाला कर लीजिए, कोई भी एक उपाय प्यारा सा कर सकते हैं। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर और कमेंट सेक्शन में तो बोलना ही ना पड़े, आप हर हर महादेव अवश्य लिखें अगर आप महादेव के भक्त हैं, और महादेव के भक्त हैं तभी आपने ये वीडियो को खोला है। तो आपसे बस यही विनती है कि बाबा आपकी हर एक मनोकामना पूरी करेंगे, बस बाबा की खुशी के लिए आप हर हर महादेव तो लिख ही सकते हैं। मिलते हैं किसी दूसरे विशेष उपाय की वीडियो के साथ, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम और हर हर महादेव। बाबा से बस यही अनुरोध है कि बाबा हर एक भक्त की मनोकामना पूर्ण कर देना, क्योंकि ये भक्त जो हैं वो आपके भरोसे ही हैं। तो बाबा बस मेरी करो या ना करो, लेकिन जो भी भक्त हमारी ये वीडियो देख रहे हैं उनकी मनोकामना अवश्य पूरी करना। हर हर महादेव, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।